बिहार सरकार के जल संसाधन मंत्री संजय झा ने केवटी ब्लॉक के गोपालपुर गांव में एक करोड़ छब्बीस लाख की लागत से बन रहे पीपी रोप गैबियन कार्य का निरीक्षण किया। ये निर्माण बागमती नदी के तटबंध पर हुआ है। इस दौरान मंत्री ने तटबंध का निरीक्षण किया और मौके पर मौजूद दरभंगा के D M doctor Tyagarajan S M और जल संसाधन विभाग के अधिकारियों को कई निर्देश दिए। मंत्री के साथ केवटी के विधायक मुरारी मोहन झा और कई स्थानीय जनप्रतिनिधि भी मौजूद थे। निरीक्षण के बाद मीडिया से बात करते हुए मंत्री संजय झा ने कहा कि बिहार में बाढ़ से बचाव के लिए होने वाले काम लगभग पूरे किए जा चुके हैं। उन्होंने कहा कि जो बचा हुआ काम है उसे एक सप्ताह के भीतर पूरा कर लिया जाएगा। मंत्री ने कहा कि घनश्यामपुर में कमला नदी पर बने पुलों की चौड़ाई बढ़ाई जाएगी। चौड़ाई कम होने की वजह से इस प्रखंड में बाढ़ की समस्या हर साल विकराल रूप में आती है। मंत्री ने जल संसाधन विभाग और दरभंगा जिला प्रशासन की ओर से बाढ़ से बचाव के लिए किए जा रहे कार्यों पर संतोष व्यक्त किया।
उत्तर बिहार में और दरभंगा जिला में, क्योंकि ये बाढ़ का बहुत समस्या रहता है, आज हम लोग और भी जगह जा रहे हैं देखने के लिए। कोशिश हम लोगों ने ये किया है कि जितना काम टेकअप किया गया इस बार के बाढ़ के लिए, लगभग काम कंप्लीट है। दो तीन काम बाकी है जो अगले एक सप्ताह में वो भी पूरा हो जाएगा।
संतुष्ट दिख रहे हैं।
मैं संतुष्ट है, काम लोगों ने किया है। एक मुश्किल समय में ये काम हुआ है। बहुत सारे लोग कोरोना पॉजिटिव भी रहे डिपार्टमेंट में, लेकिन उस उस हिसाब से इन लोगों ने काम लगभग कंप्लीट कर लिया। कल मैंने रिव्यू किया था डिटेल में दरभंगा का, और तो जो कुछ भी यहाँ जानकारी मिली उस काम को लोग दो चार दिन में और बचा हुआ काम करा लेंगे, लेकिन लार्जली काम कंप्लीट हो गया। नहीं, जो रसियारी और जो कमला का वो बेल्ट जो है जहाँ हमेशा प्रॉब्लम रहता है, इस बार वो सब पे सारा फ्लड फाइटिंग का काम या एंटी इरोजन का काम किया गया है और मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। एक जो सबसे बड़ी समस्या थी कि जो पुल हम लोगों ने बनवाया था रसियारी में, उसका वेंट बढ़ाना पड़ेगा, उसका पानी का फ्लो पूरा नहीं हो पाता, तो वो भी कैबिनेट से क्लियर हो गया है और उसका वेंट जो तीन पुल है कमला पर, उसका वेंट तीनों का बढ़ जाएगा तो पानी का फ्लो स्मूथ हो जाएगा। तो कमला में तो आपको पता है कि जयनगर में बराज बन रहा है, जो मुख्यमंत्री जी ने आ, पिछले साल जब आए थे इसी दरभंगा एयरपोर्ट पर रुके थे, जयनगर जा रहे थे, वो बराज सैंक्शन हो गया, टेंडर हो गया, टेंडर अलॉट हो गया, काम वहाँ शुरू हो जाएगा और कमला के एम्बैंकमेंट पर दोनों साइड में रोड बन जाएगा। तो कमला लार्जली अब फ्लड का समस्या बहुत उस पर नहीं रहेगा।
Vijay Kumar Srivastava, E T V Bharat, Darbhanga.